नमस्कार साथियों, Study with Motivation में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। और आज हम लोग जानेंगे शिक्षण और अनुदेश और अधिगम, शिक्षण, अनुदेश और अधिगम, इन इनके बारे में, यानी Teaching, Instruction and Learning. ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। ये क्या है हम लोग थोड़ा इसके बारे में जानेंगे। इन तीनों का परस्पर निकटतम संबंध है। कौन कौन सा? शिक्षण, अनुदेश और अधिगम। शिक्षण मूल रूप से एक ऐसा कार्य है जो कि अधिगम को संभव बनाता है। इसीलिए जब तक छात्र शिक्षण उद्देश्य को अनुरूप, इसीलिए जब तक छात्र शिक्षण उद्देश्यों के अनुरूप कुछ सीखते हैं, इसको निरर्थक ही माना जाएगा। क्या कह रहे हैं? इसीलिए जब तक छात्र शिक्षण उद्देश्य के अनुरूप कुछ सीखते नहीं है तब तक इसको निरर्थक ही माना जाएगा। आप पढ़े और कुछ सीखे नहीं है तो फिर आपका पढ़ने का कोई अर्थ नहीं निकलता है। इसीलिए आप जो भी काम कर रहे हैं उसका कुछ ना कुछ अर्थ निकलता है। जो कुछ सीख रहे हैं उसका कुछ अर्थ है, इसीलिए आप सीख रहे हैं। इसीलिए शिक्षण और अधिगम, शिक्षण और अधिगम, आपसे ये Teaching कर रहे हैं, जो शिक्षण शिक्षण पढ़ा रहे हैं और जो अधिगम सीख रहे हैं, ये साथ साथ चलते हैं, पढ़ा भी रहे हैं, साथ साथ में सीख भी रहे हैं। शिक्षण किसी व्यक्ति को शिक्षित करने का मुख्य साधन होता है। कोई पढ़ा रहा व्यक्ति एक ए, एक में मुख्य साधन होता है किस चीज़ के? शिक्षण किसी व्यक्ति को शिक्षित करने का। एक व्यक्ति शिक्षित है तो जरूर किसी न किसी से शिक्षण लिया है, तभी वो शिक्षित है, और यही उसका मुख्य साधन है। कौन सा? Teaching. और भी तरीके हो सकते हैं, और भी साथ में काफ़ी सारे चीज़ें इन्वॉल्व है, परंतु Teaching एक महत्वपूर्ण साधन माना जाता है। ठीक है, तालिका 1.2 इन तीनों चीज़ों के बीच तुलनात्मक संबंध दर्शाती है। तुलनात्मक संबंध दर्शाती है। आप इस चित्र को देखिए 1.2 इसमें क्या कह रहे हैं, ठीक है, इसमें नहीं है, इसके आगे नेक्स्ट मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है अधिगम को सम पूरा करने के लिए आपको इन तीनों चीज़ों की आवश्यकता पड़ता है। अनुदेश, Instruction, पाठ्यक्रम और शिक्षण, Teaching. ठीक है, यानी आपका ये तीनों चीज़ें, पाठ्यक्रम, शिक्षण और अनुदेश, आपको अधिगम को सफल सफल बनाने में काम आता है। और ये यहाँ पर देख सकते हैं इनके जो चित्र है ये एक सभी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो सभी एक दूसरे से, यानी चारों एक दूसरे के पूरक है। अपने मतलब एक ये शिक्षण के बिना आप इस चीज़ को नहीं कर पाएंगे, या पाठ्यक्रम के बिना इस अनुदेश को नहीं आप ला, ला सकते हैं या कर सकते हैं। तो इसीलिए सब एक दूसरे के पूरक है। और आगे हम लोग जो 1.2 है उस चित्र को देखेंगे, इस यहाँ पर किस प्रकार के वर्णन किया गया है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। जो 1.2 जो तालिका है, शिक्षण यानी Teaching, अनुदेश और अधिगम, यानी Teaching शिक्षण, अनुदेश Instruction, अधिगम Learning, इन तीनों में तुलना अगर किया जाए क्या इन तीनों में डिफरेंस है, उसका हम लोग जानने का प्रयास करते हैं कि शिक्षण जो है, शिक्षण का मूल विचार ज्ञान के एक से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरण हेतु परस्पर संवादात्मक संबंध म्यूचुअल Instruction स्थापित करना है। ठीक है, मैं और थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको समझने में, पढ़ने में कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, तो ये आप देखिए कोई दिक्कत नहीं होगा। क्या कह रहे हैं कि शिक्षण का मूल विचार ज्ञान के एक से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरण हेतु परस्पर संवादात्मक संबंध यानी म्यूचुअल Instruction स्थापित करना है। शिक्षण आपको जो पढ़ा रहे हैं, एक एक टीचर पढ़ा रहे हैं एक विद्यार्थी को, यानी एक पीढ़ी से दूसरा पीढ़ी को दे रहे हैं और वो हस्तांतरण कर रहे हैं अपनी नॉलेज को, अपनी अनुभव को Share कर रहे हैं आपके साथ, विद्यार्थी के साथ। एक टीचर Share करता है अपने अनुभवों का, अपने नॉलेज का, अपनी ये इन सारी चीज़ों का। ठीक है, शिक्षण में अनुदेश निहित होता है और जो पढ़ा रहे हैं ना, बिल्कुल पढ़ाने के साथ साथ उन्होंने कई सारी चीज़ें बता देते हैं कि Instruction जो अनुदेश होते हैं, Instruction भी उसी के द्वारा पढ़ाने के साथ साथ दे देते हैं, इसीलिए शिक्षण में अनुदेश निहित होता है। अब आते हैं तीसरे पॉइंट में, क्या करें कि शिक्षण से ज्ञानात्मक, शिक्षण से ज्ञानात्मक तथा क्रियात्मक पहलुओं का विकास किया जाता है। आपको जो नॉलेज दिया, ठीक है, आपका जो नॉलेज आपने लिए उस यानी उस पहलू को, ठीक है, जैसे ज्ञानात्मक और क्रियात्मक, आप जो आप जो करेंगे, आप किस प्रकार से एक्टिविटी करेंगे, किस प्रकार से पढ़ेंगे, उसको अप्लाई करेंगे अपने लाइफ में, ये Teaching के द्वारा आपको सब कुछ बता दिया जाता है। आप उसको नॉलेज को किस तरह से आप अपना मेमो मतलब मेमोराइज कर सकते हैं या आप याद रख सकते हैं, इस चीज़ को आपको Teaching के माध्यम से सारा चीज़ आपको बताया जाता है या विकास किया जाता है, इसी चीज़ से डेवलप्ड होता है। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे जो अनुदेश है, अनुदेश में क्या कह रहे हैं, अनुदेश क्या है। ठीक है, अनुदेश क्या है इसको हम लोग अगर देखेंगे तो सबसे पहले है कि अनुदेश में छात्र एवं शिक्षक के बीच पारस्परिक अंतःक्रिया की संभावना नहीं होती है। अनुदेश में छात्र एवं शिक्षक के बीच, छात्र एवं शिक्षक के बीच पारस्परिक अंतःक्रिया की संभावना नहीं होती है। यानी परस्पर जो अंतःक्रिया अपने से, उसमें आपको Instruction दे दिया टीचर ने, उसने क्या पूछा क्या नहीं, जो चीज़ उनका उनको लगा है, सही लगा है टीचर को, उन्होंने आपको Instruction दे दिया है, उसमें अंतःक्रिया अंतः प्रक्रिया नहीं होती है। आप अंदर से कुछ उसको अपनी भावनात्मक इसमें भाव नहीं होती है, अंतः प्रक्रिया नहीं होती है।
अनुदेश शिक्षण का एक महत्वपूर्ण घटक होता है। अनुदेश आपको जो टीचर टीचर आपको पढ़ा रहे हैं उसमें क्या होता है ना कि आपका ये जो शिक्षण है, Teaching आपको तो पढ़ाता है, उसके अंदर अनुदेश आपको Instruction देता है। आपको आप जिस पुस्तक को पढ़ रहे हैं, आप जो जिस पाठ्य पुस्तक को पढ़ रहे हैं, उसको पढ़ने का कौशल, उसको पढ़ने का उसका सिलेबस जो है उसको कैसे आप कंप्लीट करेंगे, इन सारी सारी चीज़ों के बारे में आपको Instruction देता है। इसीलिए महत्वपूर्ण घटक होता है शिक्षण का अनुदेश। आपको काफ़ी सारी चीज़ें Instruction मतलब गाइड करते हैं अनु, इसीलिए शिक्षण का महत्वपूर्ण घटक होता है। लेकिन इसमें अधिगम निहित नहीं होता। लेकिन Instruction में अधिगम नहीं होता, क्योंकि वो आपको डायरेक्शन दे रहा है, आपको गाइड करता है, ठीक है, आपको काउंसिल करता है, आपको यानी परामर्शदाता उसमें कह सकते हैं। अनुदेश Instruction आपको जानकारी कुछ बता दे रहा है, लेकिन उसमें अधिगम नहीं होता, ठीक है। उसमें कुछ सीखने की बात नहीं, बल्कि आपको जानकारी जानकारी की बात होती है। और अनुदेश से केवल ज्ञानात्मक पहलू का विकास किया जाता है, आपका जो ज्ञानात्मक बल्कि क्रियात्मक का नहीं, ठीक है, बल्कि इसमें ज्ञानात्मक पहलू का विकास किया जाता है। अब आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट अधिगम यानी लर्निंग, ठीक है। तो चलिए समझते हैं लर्निंग क्या है। शिक्षण और अनुदेश, शिक्षण और अनुदेश के माध्यम से अधिगम के अनुभव प्रदान होते प्रदान होते हैं और उनके व्यवहार में वांछित परिवर्तन लाया जाता है। क्या करें, शिक्षण और अनुदेश के माध्यम से अधिगम अनुभव, अधिगम अनुभव लर्निंग एक्सपीरियंस प्रदान होते हैं और उनके व्यवहार में वांछित परिवर्तन लाता है। यानी आपको जो Teaching और अनुदेश इन दोनों जो दिया, यानी आपको Teaching एंड Instruction जो इनके माध्यम से आपको लर्निंग एक्सपीरियंस आपको देते हैं, ठीक है। साथ में आपका जो बिहेवियरल चेंज होते हैं, आपको व्यवहार में जो परिवर्तन आता है, ये भी परिवर्तन होता है शिक्षण और अनुदेश के माध्यम से। और अधिगम के लिए शिक्षण एवं अनुदेश सहायक होते हैं, परंतु आवश्यक नहीं। जरूरी नहीं कि आपको अधिगम के लिए शिक्षण एवं अनुदेश सहायक होते हैं, ये हम नॉर्मल तरीके से समझ सकते हैं, परंतु ये आवश्यक नहीं कि होते ही है बोलकर, ठीक है। अधिगम शिक्षण और अनुदेश के प्रभाव का परिणाम है। अधिगम क्या है? शिक्षण और अनुदेश का प्रभाव का परिणाम है अधिगम, ठीक है। और नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इसके आगे, शिक्षण एक संव्यवसाय है। Teaching is a profession. How, कैसे हैं, तो चलिए समझते हैं इसको कैसे हैं, देखते हैं। प्राय यह कहा जाता है कि शिक्षण एक ऐसी संव्यवसाय है जो दूसरे संव्यवसायों को संभव बनाती है। चिकित्सक, इंजीनियर, चार्टर अकाउंटेंट, अधिवक्ता, कोई भी संव्यवसाय शिक्षण के बिना संभव नहीं है। क्या कह रहे हैं कि जो दूसरे संव्यवसायों को संभव बनाती है, ठीक है, शिक्षण एक ऐसी संव्यवसाय संव्यवसाय है। चिकित्सक, इंजीनियर, चार्टर्ड अकाउंट अकाउंटेंट, अधिवक्ता, कोई भी संव्यवसाय शिक्षण के बिना संभव नहीं है। आप जो कुछ भी कर रहे हैं, आप जो कुछ भी, आप अगर इन पदों को आप प्राप्त कर रहे हैं तो आप विदाउट Teaching आप नहीं कर सकते। ठीक है, तो यह सम व्यवसाय मूलतः स्व आयोजित यानी सेल्फ ऑर्गेनाइज्ड होता है और शिक्षक अपनी संव्यवसाय के स्तर को बढ़ावा देने के लिए निश्चित क्रियाविधि को भी विकसित करते हैं। उन उन अपना जो प्रोफेशन है उसको, अपना जो लेवल है, प्रोफेशन के जो लेवल है उसको हमेशा बढ़ाते रहता है, यानी अपनी उन्नति, अपनी विकास हमेशा करते रहते हैं। इसीलिए जो उसके सामने जो क्रियाविधि उन, उनको जो करना है वो निश्चित जो कर सकते हैं उन उन चीज़ों का भी विकसित करते हैं। और यह भी माना जाता जा सकता है कि अध्यापन दैविक अध्यापन जैविक प्रकृति का होता है, जैविक प्रकृति का, अर्थात इसका विकास सहज ढंग से होता है। इनके लिए कोई हार्ड आपको नहीं होता, आपका नॉर्मल तरीके से होता है। आपका विकास जो भी चीज़ें आती है या उनकी जानकारियाँ यानी नॉर्मल तरीके से सहज ढंग से होती है अगर कहा जाए तो। ठीक है, अब आगे देखेंगे इसी में कि यदि हम आधुनिक दृष्टि से आजीविका के साधन को संव्यवसाय कहना चाहें, यदि हम आधुनिक दृष्टि से आजीविका के साधन को संव्यवसाय कहना चाहें तो उसमें निम्न विशिष्ट लक्षण होने चाहिए। क्या क्या होना चाहिए इसको अगर हम लोग देखेंगे तो इसमें है बौद्धिक, विशेष बौद्धिक एवं शैक्षिक प्रशिक्षण, समाज है, उच्च स्वायत्तता है, विशेष विशेष कानूनी अधिकार है और व्यवहार का किसी संस्था या नियमित किया जाना। ठीक है, व्यवहार या किसी संस्था द्वारा नियमित किया जाना ये भी है। ठीक है, किसमें आजीविका के साधन को अगर संव्यवसाय कहना चाहें तो। ठीक है, आगे हम लोग देखेंगे शिक्षण के संबंध में कुछ और भी जानकारी है, ये हम लोग इधर भी देख सकते हैं। शिक्षण के संबंध में यह सुनिश्चित करना थोड़ा कठिन है कि इसमें उपरोक्त सभी लक्षण समान रूप से समावेशित है। फिर भी शिक्षण या अध्यापन के समाज में योगदान को देखते हुए संव्यवसाय या वृत्ति कहा जा सकता है। यह भी कहा जाता है कि शिक्षक पैदा होता है, बनाया नहीं जाता। A teacher is a teacher is born not made. शिक्षक पैदा होता है, बनाया नहीं जाता। शिक्षण के व्यवसाय में प्रवेश पाने के लिए कोई पाठ्यक्रम होते हैं जैसे बीएड, एमएड, ठीक है, यानी bachelor of education, master of education इत्यादि, जो शिक्षण व्यवसाय में एक सफल नींव की स्थापना के लिए ज्ञान और कौशल प्रदान करते हैं। नेट की परीक्षा भी इसी श्रेणी में आती है। शिक्षण के क्षेत्र में प्रगति के लिए, शिक्षण के क्षेत्र में प्रगति के लिए शिक्षक को अपनी योग्यता में सुधार करते रहना चाहिए। अध्यापन, क्योंकि शिक्षक को भी नए नए ज्ञानों से, नए नए जानकारियों से इसे प्रगति करते रहना चाहिए, क्योंकि शिक्षक अगर नहीं योग्यता करेंगे तो स्टूडेंट को सही तरह से जानकारी नहीं दे पाएंगे, लेटेस्ट चीज़ों का इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाएंगे। तो इसीलिए अध्याप आगे बढ़ते हुए अध्यापन समाज को विकसित करने के लिए उपयोगी है। अध्यापन, ठीक है, यानी अध्याय अगर पढ़ा रहे हैं या पढ़ रहे हैं तो ये समाज को विकसित करने का काम कर रहे हैं। यह माना गया है कि शिक्षा किसी राष्ट्र में परिवर्तन लाने के लिए शक्तिशाली उपकरण है। ठीक है, शक्तिशाली उपकरण है, इसीलिए आपको ये भी कहा जाता है कि education is the most powerful weapon which you can use to change the world. शिक्षा एक ऐसा शस्त्र है जो जिससे आप अपनी दुनिया को बदल सकते हैं, हाँ, दुनिया का परिवर्तन कर सकते हैं। अध्यापन वृत्ति में उच्च स्तर की स्वायत्तता होती है। अध्यापन वृत्ति में उच्च स्तर की स्वायत्तता होती है। विभिन्न क्रियाओं जैसे कि पाठ्यक्रम परिवर्तन, परिवर्धन यानी करिकुलम डेवलपमेंट, ठीक है, समय और क्या है, समय करिकुलम डेवलपमेंट, समय सारणी, समय सारणी बनाना, अनुदेशात्मक उद्देश्य की पहचान, शिक्षण विधि तय करना, मीडिया मूल्यांकन मापदंड, सहपाठ्यक्रम को करिकुलम, सभी में शिक्षण स्वायत्तता वांछित है। ठीक है, अब आते हैं कि शिक्षण विज्ञान भी और कला भी है। ठीक है, इसको हम लोग देखेंगे शिक्षण कैसे विज्ञान है और कैसे कैसे कला है। Teaching is a science as well as an art. विज्ञान की महत्वपूर्ण विशेषताएं। अगर टीचिंग को अगर हम विज्ञान कहते हैं तो विज्ञान की किस प्रकार से इसके विशेषताएं हैं, इसको थोड़ा हम लोग देखते हैं। पहला है कि व्यवस्थित ज्ञान का समूह, यानी systematic system systemized body of knowledge, व्यवस्थित ज्ञान का समूह है, इसीलिए ये साइंस। निरीक्षण और परीक्षण पर आधारित सिद्धांत, principles principles based on observation and experiments. ठीक है, इसमें समय समय पर ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट सब कुछ होते हैं, इस पर बेस्ड होती है। अब आगे आते हैं कारण और परिणाम संबंध, कॉज, ठीक है, cause and effect effect relationship. चौथा है सार्वभौमिक सिद्धांत यानी यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स। पांचवा है भविष्य में होने वाली घटना और परिणामों के पूर्व अनुमान की संभावना। ये टीचिंग काफ़ी सारे इस इस विषय पर अध्ययन करते हैं, रिसर्च करते हैं, ठीक है, अपने आ, मतलब भविष्य में आने वाली घटनाओं के परिणाम का अनुमान भी आ, की संभावना लगा बताते हैं, क्या हो सकता है या किस प्रकार होना चाहिए इन सारी चीज़ों पर। और ज्ञान के प्रयोग से सार्थक परिणाम प्राप्त करना ही कला है। कला कार्य करने की विधि है, जबकि विज्ञान यह बताता है कि कैसे किया जाए। कला क्या बोलते हैं? कला कार्य करने की विधि है, कैसे क-, जबकि विज्ञान यह बताता है कि कैसे किया जाए। कला कार्य को व्यवहार में लाना है। अगर का-, जो किसी भी कार्य को अगर व्यवहार में लाते हैं वो कला है। उदाहरण के लिए भारतनाट्यम नृत्य सिद्धांत सुनिश्चित है, परंतु इसका व्यवहारिक रूप सब कलाकारों के लिए भिन्न भिन्न हो सकता है। यह विज्ञान भी हुआ और कला भी हुआ। शिक्षण व्यवसाय शिक्षण व्यवसाय व्यवस्थित ज्ञान, सिस्टमाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज पर आधारित है, जो जीवन के सामाजिक, मनोवैज्ञानिक, ऐतिहासिक, राजनीतिक और आर्थिक क्षेत्रों से प्राप्त किया गया है। शिक्षण समाज के धार्मिक, आध्यात्मिक और नैतिक मूल्यों से भी प्रभावित होता है। शिक्षण उद्देश्यों में संचार संचार को संचार को सरल बनाने के लिए निश्चित अनुदेशों एवं निश्चित अनुदेशों एवं हाँ यहाँ पर थे निश्चित अनुदेशों एवं क्रम का पालन किया जाता है। विज्ञान की मान्यताओं के आधार पर एक शिक्षक को प्रशिक्षित किया जा सकता है। ठीक है, उस शिक्षक को प्रशिक्षित किया जा सकता है। शिक्षक के प्रशिक्षण के लिए निश्चित विधियों का अनुसरण किया जाता है और शिक्षण को अधिकतर कला के रूप में ही जाना जाता है, जो कि कक्षा के गतिशील वातावरण में व्यवहारिक रूप लेती है। अर्थात शिक्षण का व्यवहारिक पक्ष कलात्मक है। शिक्षण का व्यवहारिक पक्ष पक्ष क्या है? कलात्मक। हम यह जानते हैं कि अधिगम को प्रभावी बनाने के लिए शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत मतभेदों, यानी जैसे कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस को समझना आवश्यक है, ताकि अनुदेशन को इसी के अनुसार व्यवस्थित किया जा हाँ किया जा सके, इसी प्रकार से व्यवस्थित किया जा सके। शिक्षक को यह कार्य विनम्र ढंग से करना होता है। ठीक है, क्योंकि एक टीचर है, टीचर के पास कहीं इस प्रकार का कोई व्यवहार नहीं होना चाहिए कि किसी दूसरे को ऑकवर्ड फील हो। ठीक है, टीचर का जो स्वभाव ही है विनम्र होना, विनम्र ढंग से उसे काम करना चाहिए, जिसमें विनम्र ढंग से करना होता है शिक्षक को ये जो कार्य है, जिसमें उसका व्यक्तिगत दृष्टिकोण और विवेक सहायक होता है। क्योंकि टीचर जो है एजुकेटेड होता है, इसीलिए वो उस चीज़ को समझता है, जानता है, उसके पास विवेक होता है। ठीक है, वो समझता है, समझदार है, बेहतर समझदार है, क्योंकि बाकी सबको समझदार समझदारी विकसित कराना है, इसीलिए उसको तो बेहतर समझदार होना चाहिए। इसीलिए इस स्थिति में हम शिक्षण को कला भी कहते हैं। ठीक है, संक्षेप में कहें तो शिक्षण सिद्धांत सभी के लिए समान है, परंतु उसको किस प्रकार से व्यवहार में लेकर आना है यह शिक्षक शिक्षक पर निर्भर करता है। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे शिक्षण के शिक्षण के उद्देश्य, Teaching objectives. हम जो पढ़ पढ़ाते हैं उस पढ़ाने का क्या ऑब्जेक्टिव से, क्या उद्देश्य, क्या मोटिव हो सकता है। तो चलिए उसको अगर थोड़ा सा देख लेते हैं कि एक सूचना आधारित आधुनिक समाज में जिसमें ज्ञान का तेजी से प्रसार हो रहा हो, शिक्षक के लिए यह महत्वपूर्ण है कि दीर्घकालिक लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए अपने छात्रों को प्रेरित और सज्जित करें। छात्र भी अपने स्तर पर अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए अनवरत प्रयत्न करें। नेट परीक्षा के परिवर्तित होने होते हुए पैटर्न के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य और उन और उनके वर्गीकरण के सभी स्तरों को ध्यान में रखना आवश्यक है। ठीक है, तो चलते हैं आगे बढ़ते हुए आज के और आगे बढ़ते हुए मतलब आज यहीं पर अंत करते हैं इस क्लास को, और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे शिक्षण के शिक्षण के निदेशा निदेशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण, ठीक है, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ Instruction objectives, इनसे इन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो ये आज के क्लास में, आज के वीडियो में इतना ही, ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको आपको जानकारी अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी, तो आप हमारे इस चैनल को Like, Share and Subscribe करिए, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।